दोस्तो आज का ये वीडियो मेरे लिए बहुत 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 जादा इंपॉर्टन ही क्योंकि जिस सेग्मेंट की बारे में बात करने वाले हैं बेस्ट फोन अंडर 5000 रुपीज ये इतना चैलेंजिंग मतलए कि इतना इंपॉर्टन सेग्मेंट है बात करता हूं तो क्यों इस सेग्मेंट को मैं सबस्यादा इंपॉर्टन मानता हूं मैं आपको पहले वह बता देता हूं दमदार फोन जिसको 5000 रुपी बेन लेने के बाद भी आपको कोई कमी नहीं होगी दमदार उसके अंदर बैटरी बैक अप होगा प्रोसेसर भी अच्छा होगा और कमाल का मैं ली फोन देखने में भी होगा तो इस चीज़ की शौरटी के साथ इस वीडियो को फटाफट हम स्टार्ट करते हैं मेरा नाम है संदीप और चैनल का नाम है डिजिटल इंडियन दा चैनल विद वाइफ एक्टर तो दोस्तो पहले अगर फोन की बात करों तो वो है माइक्रो मैक्स का यू एस क्या कमाल का ये फोन है सिरफ 5000 रुपे के अंदर मले 4999 रुपी के अंदर इसके आपको मिल जाएगा 2GB का RAM और 16GB की स्टोरेज एक इसका 59999 का मोडल इसके अंदर आपको 3GB RAM और 32GB की स्टोरेज मिलती है लेकिन हम बात करेंगे 5000 से नीचे वाले मॉडल के बारे में और बिल्कुल निशिंद रही है 16GB की स्टोरेज हो साब बढ़ा सकते हैं 32,68GB तक क्योंकि इस अंदर आपको ट्रिपल स्लोट मिलता है मादी दो 4G वोल्टी अपसिम लगाने के बाद भी अलग से मेमरी क 5D का curved glass मिलता है वहले गुरलिया glass का फोटर प्रोटेक्शन भी मिल जाएगा 4000 mh की massive battery इसने मिलती है बड़े अराम से आप एक दिन इसके दर निकाल देंगे ये फोन है जो 5000 से नीचे की price में आपको fingerprint scanner भी देता है साथ ही आपको face unlock का feature देता है और Oreo का आपको 8.1 मिली stock android का experience मिलने वाला है क्या कमाल थमाल ये phone है 5000 की range के अंदर लगबग वो सारी चीज़ इसने मिल रही है जो एक इनसान expect करता है एक century segment के phone के अंदर brand macromax का मैं अच्छा मानता हूं दोस्तों कमाल थमाल phone है 5000 की अगर आपकी range है तो आप इस phone के लिए जरूर जा सकते हैं अगले अग आपको 2GB के RAM और 16GB की storage मिलेगी दोस्तों इस phone के अंदर आपको 8 megapixel का front facing camera मिलता है 13 megapixel का rear आपको camera मिलता है 5.45 inches की HD plus displays के अंदर आपको मिल जाएगी ये phone का look काफी अच्छा है brand भी काफी अच्छा है और अगर बात करें battery की तो 3050 mAh की अंदर आपको battery मिल जाती है MediaTek का 6739 का 64-bit का quad core processor के अंदर आपको मिलेगा Oreo का 8.1 आपको मिलने वाला है जो storage है उसको आप बढ़ा सकते है 128GB तक तो ये एक phone है जो 5000 की range में आप ले सकते हैं या फिर अगर आपको range थोड़ा सा उपर जाता है तो 3GB 32GB वाला variant भी ले सकते हैं 5000-990 रुपे के अंदर दोन की वारे में बात कर लेते हैं दोस्तों आप हमारा वीडियो देखते देखते जी सकते हैं gaming headphones मैं आपको बताई देता हूं एक छोटी सी आप clip देख लीजिए दोस्तों आपके चैनल पर चल रहा है जबरदस्त giveaway जिसके नदर जी सकते हैं आप एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चार नहीं पांच पांच headphones उसके अंदर gaming headphones भी हैं तो जीतने के लिए आपको simple सी चीज़ करना है कि चैनल को कर लेना है subscribe और इसके results निकलेंगे बिल्कुल live और साथ में एक चीज़ तुम आपको बताना भूली गया इसके अंदर आपको जीतने के मौके सिरफ एक या दो नह पांच आपके इंट्रीज बन जाती है तो जीतने के आपके चांस बहुत जादा हो जाते हैं अब मों पूरी उम्मीद करता हूं कि आप जरूर जीतेंगे इसको live results के में निकालूंगा तो जल्दी से फटावर चैनल को कर लिजे subscribe और video को दीजे share और all the best तो दोस्तो giveaway के लि इस फोन के बारे में परसनली आपको एक बात बोल सकता हूं कि बहुत ही strong ये फोन है और जितने भी reviews मैंने देखें जितने भी लोगों के पास मैंने फोन देखा है और जितना मैंने अपने use किया है मैं आपको बता सकता हूं कि 5000 रुपे में आप कहीं पर भी अपने पैसे की value जो है मैं जितना भी आपने 5000 रुपे इस फोन के अंदर invest करा है मैं surety के साथ कहता हूं कि पैसा आपको वापस मिलेगा return on investment आपको sure मिलेगी even आप जब खुब इसको इसको इस्तमाल कर लेंगे तब भी ठीक price पे आपका निकल जाएगा क्योंकि मैंने देखा है कि जिन लोगों ने काफे time पहले फोन लिया था उन्होंने भी बड़े 5000 की range के अंदर और हाँ अगर आपको जैसे जितने भी फोन बता रहा हूं उनको कहीं पर भी ढूंडने में दिक्कत होती है जैसे यह फोन है कई बारी इनके link जो है वो नहीं मिलते है तो मैं नीचे description में इनके link दे रहा हूं instantly आप उन पर click करके redirect हो सकते है और purchase कर सकते है उस selfie काफी अच्छे आली आली है, bouquet effect में इस इंदर काफी अच्छा होगा, 4999 रुपे का यह model है, 2GB की सिंदर आपको RAM मिलेगी, 16GB की सिंदर आपको storage मिल जाएगी जिसको आप 128GB तक बढ़ा सकते हैं, 5.2 इंचिस की आपको HD screen मिलेगी जो की gorilla glass से protected है, 2.5D का इस इंदर आपको 2.0 का support मिलने वाला है, तो 3000MH की बैटरी अगर है, तो एक दिन तो बड़ा आराम से निकालेगी, लेकिन fast charging का support होने की वज़े से बहुत जल्दी यह charge भी हो जाएगी, out the box आपको Android 7.0 मिल जाता है, न्याने की no-get आपको मिल जागा Android, तो यह एक phone है, जो कि अगर आपको अ दोस्त हैं, जो भाई हैं, आप लोग जो यह बोलते हैं कि हमारे Indian brands को क्यों नहीं चामिल करते हैं, हमारे Indian brands को नहीं आते हैं, तो थोड़ा सा मैंने ध्यान रखा है इस वीडियो के अंदर की कैसे भी करके अपने जो Indian brands जो काफी महनत करते हैं, उनको इस list के अंदर जरूर ह बनता है हमारे तरफ से, तो इसी बात को लेके हैं अगला phone जो है Lava brand का, और इस phone का जो model है वो है Lava Z61, यह आपको 4,990 रुपे का मिल जाएगा, इसका मैं दूसरा model भी बता जाता हूँ, जो की 5,925 रुपे का मिलेगा, जिसने आपको 2GB की RAM और 16GB की storage मिलती है, इस model में 6MP का rear camera मिल जाएगा और 5MP का front camera मिलेगा, जो screen की quality है वो 5.45 inch की HD+, आपको IPS display मिलने वाला है, इसके अंदर भी आपको 2.5D का gorilla glass आपको मिल जाएगा, Android Oreo 8.1 आपको मिलेगा, और 3000 mAh की सिन आपको battery मिल जाएगी, दोस्तों यह phone का look and feel अच्छा है, Lava के service center भी available है, Indian brand है, अगर आप Indian brands की तरफ जाना चाहते हैं, अगर आपके इच्छा है कि मुझे Indian brand ही लेना है, तो Lava के लिए आप जा सकते हैं, यह थे वो top 5 phones जो की मैं छाट के लाया है, 5000 के बजट के नीचे, और उम्मीद करता हूँ मैं वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा, giveaway के अंदर participate जर